दिल्ली में बीजेपी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की इस वक्त बैठक चल रही है। इस बैठक को अमित शाह ने थोड़ी देर पहले संबोधित किया। अपने संबोधन में अमित शाह ने राहुल गांधी पर पलटवार किया है। अमित शाह ने कहा कि एक तरफ कांग्रेस के राज में भारी भ्रष्टाचार था, वहीं तीन साल में बीजेपी की सरकार में भ्रष्टाचार के एक भी आरोप नहीं लगे हैं। तो बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने अब से थोड़ी देर पहले इस संबोधन में ये बातें कही हैं। राहुल गांधी पर सीधा हमला उन्होंने किया और वंशवाद भारत की संस्कृति नहीं है बल्कि कांग्रेस की संस्कृति है, यह भी कहना अमित शाह का। जो बातें राहुल गांधी ने कही थी विदेश में वंशवाद को लेकर, जो बात, उस पर यह हमला माना जा रहा है अमित शाह का। और राजकिशोर इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं, हमारे सहयोगी। राजकिशोर, और क्या जानकारी आपको मिल पा रही है? ये जो महामंथन जारी है, क्या कुछ इससे निकलकर सामने आ रहा है?
देखिए अखिलेश, जैसा कि अभी आपने बताया, यहाँ पर बैठक शुरू हो चुकी है और अध्यक्षीय उद्बोधन के साथ इसकी शुरुआत होती है। तो शुरुआत में अमित शाह ने इस बैठक का एजेंडा तय कर दिया है। अभी आप बता ही रहे थे कि उन्होंने जो आरोप विपक्ष की तरफ से लगाए जा रहे थे उसका एक लाइन में जवाब दिया। उन्होंने कहा कि यूपीए सरकार के 10 सालों के कार्यकाल में सिर्फ वो सरकार घोटालों के लिए जानी गई, जबकि मोदी सरकार के बारे में सिर्फ एक ही लाइन कहना काफी है कि यहाँ पिछले साढ़े तीन सालों में एक भी घोटाले का आरोप नहीं लगा है। इसके अलावा वो केरल में जो राजनीतिक हिंसा हो रही थी वामपंथी दलों की तरफ से, वो बहुत ज़्यादा तेज, बहुत शिद्दत के साथ वो बात उन्होंने रखी। और अगर आपको याद हो, लगातार इस मुद्दे को चाहे संघ परिवार हो चाहे बीजेपी हो, इसको सर्वोच्च स्तर पर उठाया जा रहा है। इसके साथ ही जिन गुजरात समेत तमाम राज्यों में चुनाव हैं, उन सभी राज्यों के संगठन मंत्री भी यहाँ पर मौजूद हैं। वैसे तो सभी राज्यों के संगठन मंत्री यहाँ पर आए हुए हैं, लेकिन उनके साथ भी अलग से अमित शाह की इस बैठक के बाद चर्चा होगी। और अब बैठक शुरू हो चुकी, थोड़ी देर में ही पीयूष गोयल यहाँ पर प्रेस वार्ता के लिए आने वाले हैं। वो जो अध्यक्ष ने अंदर कहा है वो मीडिया के सामने पूरी जानकारी रखेंगे।
शुक्रिया राजकिशोर इस जानकारी के लिए आपका। तो आपको बता दें कि इस बैठक से कई बड़ी खबरें आ रही हैं और उस पर हम बातचीत लगातार कर रहे हैं। एक बार फिर से हम आपको राजकिशोर के पास लिए चलते हैं, हमारे सहयोगी लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं वहां से जहां पर यह बैठक चल रही है। राजकिशोर, आपने बताया कि पीयूष गोयल थोड़ी देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, क्या बड़ी बातें निकलकर सामने आ सकती हैं?
देखिए, निश्चित तौर पे जो अभी हमने चर्चा की, खास तौर से चुनावी राज्यों को लेकर जो तैयारियां हैं वो तो उनकी रणनीतिक चर्चा होगी, लेकिन जो विपक्ष की तरफ से जो आरोप लगाए जा रहे थे उनका अमित शाह ने सिलसिलेवार जवाब दिया है, उस बारे में वो बात करेंगे। इसके अलावा मोदी सरकार की बड़ी उपलब्धियां क्या रही हैं उनके बारे में बात होगी। जिस तरीके से अभी चाहे वो चीन का मसला हो, डोकलाम के मुद्दे पर जिस तरीके से भारत पहली बार चाइना के सामने आंखें मिलाकर बात कर सका और एक बड़ी कूटनीतिक उपलब्धि रही है, उसका भी जिक्र है उस भाषण में। इसके अलावा पाकिस्तान को जिस तरीके से सुषमा स्वराज ने अभी यूएन में जवाब दिया उसका भी जिक्र है। और इसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अंत में संबोधन करेंगे तो उसके लिए भी बहुत सी चीजें बचा के रखी गई हैं, तो कुछ पत्ते वो खोलेंगे।
जी।
लेकिन बैठक का अगर देखा जाए लब्बो लुबाब, तो पूरी तरीके से गुजरात चुनाव से पहले एक तरीके से चुनावी मोमेंटम को गति देना है, जो यहाँ दिल्ली से कोशिश की जा रही और जो हो रहा है यहाँ पर। और एक बात और अखिलेश, आमतौर पे चूंकि दीनदयाल शताब्दी समारोह के रूप में बनाई जा रही है तो आमतौर पे कार्यकारिणी में सिर्फ पदाधिकारी होते थे, लेकिन इस बार सभी लोकसभा सांसद, राज्यसभा सांसद और सभी प्रदेशों से जितने भी विधायक बीजेपी के हैं वो भी यहाँ पर शामिल हुए हैं। साफ है कि उनको एक राजनीतिक संदेश देकर भेजना है, चूंकि चुनावी राज्यों में आप जानते हैं कि बीजेपी अपनी पूरी ताकत झोंकती है, तो इन सभी विधायकों सांसदों की भी चुनावी राज्यों में ड्यूटी लगेगी, तो यहाँ से वो चुनावी गुरुमंत्र लेकर जाएंगे जिसका वो विस्तार करेंगे और भाजपा का जो गुजरात, कर्नाटक या हिमाचल जो अन्य चुनाव हैं 2019 से पहले, उनमें उस मिशन में वो भाजपा के काम को आगे बढ़ाएंगे।
जी बिल्कुल, तो राजकिशोर, जैसा कि आपने बताया कि पहले इतनी बड़ी संख्या में इस तरह की कार्यकारिणी की बैठक में लोग हिस्सा नहीं लेते थे, इतनी बड़ी संख्या में इतने नेता, तो इसका सीधा सा एक मतलब है कि इलेक्शन मोड में है अब बीजेपी। बहुत बहुत शुक्रिया राजकिशोर इस जानकारी के लिए। और अपने दर्शकों को बता दें कि कुछ ही देर में पीयूष गोयल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं और यह माना जा रहा है कि इस बैठक में जो बड़ी बातें हुई हैं, जो चर्चा हुई है, उसके बारे में मीडिया को वो विस्तार से जानकारी देंगे।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।